आज की क्लास में सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट आइसोमर पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है टोटोमर। देखिए भाई, टोटोमर का ज्ञान जो है ना आधा अधूरा है, लेकिन पूरा ज्ञान लेने के लिए आपको कुछ रेजोनेटिंग टर्म्स के बारे में पता होना ज़रूरी है, क्योंकि इलेवेंथ क्लास का बच्चा रेजोनेंस पे बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करता, इसलिए प्रॉब्लम थोड़ी सी होती है। प्यारे बच्चों, मैं टॉपिक शुरू करने से पहले कुछ दो चार टर्म्स के बारे में आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है। सबसे पहली टर्म जिसका नाम है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, और आप लोग अब हाइड्रोजन बॉन्डिंग को सीख चुके हो। मैंने किसी ज़माने में तुमसे बोला था एक्स, ओ और वाई, ओ और वाई के बीच में जो बॉन्ड बनेगा, इस बॉन्ड का नाम क्या होगा? Hydrogen bond. X की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ही ज़्यादा, और कितनी ज़्यादा? फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन जैसे एलिमेंट, और वाई की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी ज़्यादा होती है, लेकिन इन तीनों के ऑर्डर में अरेंज करूंगा तो ये ऑर्डर जस्ट उल्टा पाया जाएगा, क्योंकि ये अपने लॉन पेयर को डोनेट करता है जिससे हाइड्रोजन बॉन्ड बनता है। ये पुरानी बातें हैं जो आप लोगों को क्लियर होनी चाहिए, ठीक है भाई। चलो सर, मान लेते हैं कि ये बातें आप लोगों को क्लियर होंगी, पहली बात। दूसरा एक टर्म आती है जिसका नाम है बच्चों रज्जो। रज्जो बोले तो रेजोनेंस, और रज्जो के अंदर होती है स्टेबिलिटी। कहीं जीवन में रज्जो आ गई तो समझ जाओ स्टेबिलिटी आ गई। तो इसका मतलब स्टेबिलिटी को देखने के लिए आप कैसे कर सकते हैं, मान लीजिए आप लोगों ने एक सिस्टम बनाया, ये कार्बन है, सिंगल बॉन्ड कार्बन है, डबल बॉन्ड है, सिंगल है, कार्बन है, इस तरीके से, है ना प्यारे बच्चों। इस समय it is known as रज्जो, मतलब ये सिंगल है, ये डबल, ये सिंगल है, डबल है, तो इनको हम लोग क्या बोलते हैं, रेजोनेटिंग बोल देते हैं, राइट। ज़रूरी नहीं है कि डबल सिंगल में ही हो सकती है। रज्जो can be like this, double single negative, और ये ऐसा भी हो सकता है डबल सिंगल, कोई भी एक ऑक्सीजन ले लेता हूँ, चलो पॉजिटिव। आगे बात समझ में। तो ये भी रज्जो के ही प्रकार हैं, ये भी रेजोनेंस के ही टाइप हैं। अब इसमें क्रॉस कंजुगेशन, क्रॉस रेजोनेंस, वो सारी चीज़ें हम लोग जो है ड्यूरिंग the topic जो है डिस्कस करेंगे, लेकिन बेसिक जो चीज़ें हैं उनका आइडिया आप लोगों को होना चाहिए। कुछ बातें और हैं अपने पास। मैंने आपको पहले भी बोला था कि अगर कोई एक रिंग बनी है, उस रिंग में कोई भी एक कार्बन तुम्हें एस पी थ्री मिल जाए तो हमेशा वो कंपाउंड नॉन एरोमेटिक होता है। कैसा होता है? Non aromatic. और अगर एक रिंग है जिसमें पाई बॉन्ड की संख्या ऑड पाई जाए, ऑड, तो ये हो जाता है एरोमेटिक। याद करने की ट्रिक मैंने ट्रिक कुछ बताई थी, बोला था क्रॉप, याद आ रहा है? साइक्लिक रिंग होगी और ऑड पाई इलेक्ट्रॉन होंगे, याद आ रहा है? इसके बाद तीसरी बात जो मैंने बताई वो बताई कि भैया अगर ई वन आ जाए तो इसी का नाम क्या हो जाता है? क्रीप।
इवन पेयर में क्या पाया जाता है? एंटी एरोमेटिक। इन तीनों में अगर स्टेबिलिटी का ऑर्डर कोई मुझसे पूछेगा तो एरोमेटिक की स्टेबिलिटी ज़्यादा है देन नॉन एरोमेटिक, और लास्ट में कहीं जाके नाम से पता लग रहा है जो चीज़ एंटी है उसकी स्टेबिलिटी क्या रहती है, हमेशा मिनिमम रहती है। क्या बेसिक लॉजिक क्लास के सभी बच्चों को क्लियर है कि मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ? टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले कुछ बातें होती हैं जो कि बहुत ज़रूरी होती है। बहुत ध्यान से आप लोग बोर्ड की तरफ देखिए, और आज हमेशा की तरह तुमसे प्रॉमिस कर रहा हूँ चीज़ें आप लोगों को बहुत डिफरेंट दिखाई देंगी दुनिया से। और ये वही है, दुनिया से कंसर्न ये है कि मतलब सिलेक्शन वाली चीज़ें हम लोग जो है डिस्कस करेंगे। बहुत ध्यान से आप लोग प्लीज़ देखें और चीज़ों को समझने की कोशिश करें। इधर आ जाएं, शुरू करने जा रहे हैं एक आइसोमर जिसका नाम है tautomerism. Sir what do you mean by the term tautomerism? Sir इसका दूसरा नाम होता है डायनामिक इक्विलिब्रियम, और डायनामिक इक्विलिब्रियम को ही हम लोग बोल देते हैं डेस्मोट्रोपिज्म। ट्रोपिज्म का मतलब होता है, ट्रॉपी का मतलब होता है मूविंग, मोशन। इसको आप कैटाइन ट्रॉपी भी बोल देते हैं, इसको आप प्रोटोट्रॉपी भी बोल देते हैं। क्या मतलब समझ में आ गए तीनों चारों के? सबसे पहले मैंने बोला टोटोमेरिज्म, इसका दूसरा नाम कीटोइनॉल फॉर्म भी हो सकता है। दूसरी बात मैंने बोला डायनामिक इक्विलिब्रियम, या मैं बोलूं डेस्मोट्रोपिज्म। फिर मैंने बोला प्रोटोट्रोपिज्म, इसी को आप कैटाइन ट्रोपिज्म के नाम से भी जानते हैं। याद करने वाली, समझने वाली बात यह है कि ट्रॉपी का मतलब होता है मोशन, मूविंग, मोशन या मैं बोलूं मूविंग। अब प्रोटो का मतलब तो प्रोटॉन, तो जब प्रोटॉन का टू एंड फ्रो मोशन हो या मैं बोलूं कोई भी मोशन हो तो आप उसको क्या बोल दोगे, ट्रॉपिज्म का नाम जो है दे देंगे, या मैं बोलूं ट्रॉपी बोलेंगे, प्रोटोट्रॉपिज्म। अब प्रोटो है तो मतलब कैटायन भी बोल सकता हूँ, तो कैटायन ट्रॉपी भी इसको बोला जाता है, किताबों में लिखा जाता है। चलिए मैं टॉपिक को शुरू कर रहा हूँ, उसके बाद ये ऊपर वाली डेफिनेशन भी साथ के साथ जो हम लोग कवर करेंगे। श्री ऐसे कंपाउंड्स जिनका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होता है, same. Sir this is the condition of isomer, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सर ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्या? अरे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर सारे आइसोमर में, स्ट्रक्चरल आइसोमर में से मुझसे कोई पूछेगा कि आपको किस आइसोमर को ज़्यादा पढ़ाना चाहिए या किस आइसोमर से सवाल बनने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, तो मेरा यही आंसर होगा, ठीक है ना। तो बहुत ध्यान से इसको समझने और सीखने की ज़रूरत है। देखो बेसिक टोटोमर तो सबको आता है, थोड़ा थोड़ा अंदाज़ा लगा लेते हैं कि इसमें होगा इसमें नहीं होगा, लेकिन जब इनॉल और टोटो में कंपेरिजन होता है ना, तब धुरंधर सवाल बनता है इसके अंदर। तो बहुत ध्यान से आप लोग प्लीज़ देखें। ऐसे कंपाउंड जिनका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम होता है but different in their structural formula, और आपको याद है बीडीसी बाटा, स्ट्रक्चरल फॉर्मूला में क्या हो different due to the transfer of acidic hydrogen, very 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 important. Acidic hydrogen का ट्रांसफर होता है, इसकी वजह से इनके स्ट्रक्चर फॉर्मूला में चेंज आता है। पहले देखने की कोशिश करें, मैं बेसिक एक एग्जाम्पल के साथ इसको समझाता हूँ। प्यारे बच्चों बहुत ध्यान से इसको देखो, घबराने की कोई बात नहीं है, हम तुम्हारे साथ हैं। यहाँ पर एसिडिक या फिर बेसिक कैटलिस्ट की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है। चाहो तो डेफिनेशन में लिख सकते हो in the presence of catalyst, acidic और बेसिक। जनरली ऐसा पाया जाता है कि बेसिक ज़्यादा देते हैं हम लोग कैटलिस्ट, है ना। यहाँ ओ एच या के ओ एच या ओ एच नेगेटिव लिखा होगा पेपर के अंदर, नहीं भी लिखा होगा तो मानकर चलेंगे, चाहे एसिडिक हो चाहे बेसिक मैकेनिज्म हो, बनने वाला प्रोडक्ट क्या रहता है, सेम ही रहता है। मैंने आज तक मैकेनिज्म पे तो कोई सवाल नहीं देखा इसका, डायरेक्ट पूछते हैं कि इसका इनॉल कंटेंट क्या होगा, या arrange into the order of the enol content या फिर कीटो कंटेंट। बहुत ध्यान से देखेंगे सभी बच्चे। अब आप प्रीवियस ज्ञान से इतनी बातें समझ चुके हो कि ये सीओ ग्रुप जो है ना, इसका नाम है कीटो, यानी कि कीटोन। तो इस फॉर्म का नाम कीटो होगा, इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। क्या मेरी बात समझ में आई या नहीं आई? मसलन ये है कि मानो अगर यहाँ बेसिक हम लोग यूज़ कर रहे हैं तो OH इस H को ले जाता है अपने पास से। ये कौन सा H है सर? इस फंक्शनल ग्रुप के जस्ट सराउंड वाले कार्बन को अल्फा कार्बन बोलते हैं। तो उस कार्बन के हाइड्रोजन को क्या बोलते हैं बेटा? अल्फा कार्बन हाइड्रोजन या अल्फा हाइड्रोजन। क्या मेरी बात समझ में आई आप लोगों को? इस अल्फा हाइड्रोजन को OH ले जाता है तो यहाँ पर कौन सा चार्ज आ जाता है? माइनस। यहाँ माइनस आ जाता है तो माइनस फिर रेजोनेंस करके यहाँ माइनस आ जाता है। जो ये वाटर बना होगा फिर ये अपने H plus को इधर ही दे देता है। क्या मेरी बात समझ में आई या नहीं आई? कंसर्न ये है कि H जो है OH की मदद से मीडियम में होता हुआ इस ऑक्सीजन पर जा रहा है। क्या फील कर पाए? अरे हाँ या ना? H जो है मीडियम में होता हुआ किस पर जा रहा है बेटा? इस ऑक्सीजन के ऊपर जा रहा है। या आप ऐसा समझें कि यहाँ से जब H plus बाहर निकलेगा तो ये कार्बन कैसा दिखाई देगा? नेगेटिव। और नेगेटिव दिखाई देगा तो नेगेटिव का फिर यहाँ पर होगा रेजोनेंस। आपको सिखाया था मैंने, डबल सिंगल नेगेटिव रेजोनेंस होता है। तो रेजोनेंस की वजह से इस ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, क्योंकि नेगेटिव चार्ज ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम ही बियर कर पाते हैं और ऑक्सीजन कार्बन से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो ये वाला नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन पर आ जाएगा और ये जो हाइड्रोजन अभी निकला है ये फिर से इस पर अटैक कर देगा। तो कंपाउंड क्या दिखाई देगा मैं आपको बताता हूँ। कंपाउंड क्योंकि डबल बॉन्ड इधर आ चुका होगा और ऊपर आ जाएगा OH और ये क्या रहेगा सी एस थ्री। आपको दिखाई दे रहा होगा कि ये फॉर्म जो बनी है ये इन ऑल फॉर्म है।
कैसी फॉर्म है बेटा? इन ऑल फॉर्म है। क्या मेरी बात समझ में आई या नहीं आई? ये कैसी फॉर्म हो गई? इन ऑल फॉर्म हो गई। अच्छा एक बात आपको समझ में आ रही है क्या सर? इसमें कंडीशन क्या होनी चाहिए? सर अल्फा हाइड्रोजन का प्रेजेंस बहुत जरूरी है। अगर अल्फा हाइड्रोजन नहीं है तो नेगेटिव चार्ज नहीं आएगा, और जब तक नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज नहीं आएँगे जब तक रज्जो नहीं होगी, और रज्जो नहीं तो मतलब टोटोमेरिज्म नहीं। क्या गेम समझ में आ गया? पक्का? चलो एक कंडीशन समझ में आ गई। दूसरी कंडीशन क्या होनी चाहिए सर? दूसरी कंडीशन ये कि जब इनॉल बनेगा वो कितना अच्छा बनेगा, उसकी क्वांटिटी कितनी अच्छी होगी, that will totally depend upon two three factors. The very first is acidity of that H plus ion. Are you getting my words और नॉट? जितना ज्यादा एसिडिक होगा H उतना ज्यादा निकलेगा, उतना ज्यादा ऑक्सीजन पे लाएगा और उतना ज्यादा इनॉल बनेगा। बोलो बात समझ में आई या नहीं आई? इसका मतलब अल्फा हाइड्रोजन होना प्राइमरी कंडीशन है, नो डाउट, लेकिन आपके हाइड्रोजन की एसिडिटी कितनी है ताकि इनॉल की मैक्सिमम परसेंटेज बने। अगर आपका हाइड्रोजन ही बहुत थोड़ा सा टूट रहा है, या मैं बोलूं भाई आपको एक मॉलिक्यूल दिखाई जा रहा है, लेकिन टेक्निकली अगर आप रिएक्शन करेंगे तो लाखों करोड़ों मॉलिक्यूल हैं ऐसे, उनमें रिएक्शन हो रही है और नेट इनॉल कंटेंट हम लोग देखते हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है नहीं आ रही? तो बेसिक डेटा ये है कि यहां से H plus निकलेगा और इस ऑक्सीजन पर जाकर ये H plus लगेगा। तो इस H plus की एसिडिटी का बहुत ज्यादा होना जरूरी है। इसी को बोलते हैं एक्टिव हाइड्रोजन ग्रुप या एसिडिक हाइड्रोजन। क्या बोलते हैं इसको? Acidic hydrogen. मान लेते हैं कि ये बात आपको समझ में आ रही है। कोई नॉर्मली मुझसे पूछे कि इस कीटोन और इस इनॉल में से ज्यादा स्टेबल फॉर्म कौन सी होगी, तो मेरा एक ही आंसर है सर, यहाँ कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, जबकि यहाँ कार्बन ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड है। यहाँ केवल कोवलेंटेड बॉन्डेड है, जबकि यहाँ पर आयनिक बॉन्ड भी प्रेजेंट है। इंट्रा आयोनिक बॉन्ड होगा यहाँ, क्योंकि ऑक्सीजन और कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है? अलग अलग है, डिफरेंस है। और जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस होता है तो बॉन्ड बन जाते हैं मजबूत। इसका मतलब इस बॉन्ड को तोड़ने के लिए ज्यादा एनर्जी चाहिए। कोई मुझसे पूछे कि out of keto and enol which form is more stable, तो मेरा एक ही आंसर है भैया, keto form is more stable. कोई इसका रीजन पूछने की कोशिश करेगा तो एक ही आंसर कि सर कीटो के अंदर स्टेबिलिटी इसलिए ज्यादा है क्योंकि carbon double bond oxygen is more stable than carbon carbon bond. और ऐसा ज्यादा स्टेबिलिटी इसलिए क्योंकि यहां पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का पाया जाता है डिफरेंस। नहीं ये बात समझ में? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का क्या पाया जाता है? डिफरेंस पाया जाता है। ऐसा इसलिए हो रहा होगा, ऐसा इसलिए हो रहा होगा। online वाले बच्चे बताएं भाई, क्या ये डेटा समझ में आ रहा है? दीपिका, हर्ष, ईशान, मिशिका, नैना, राशि बताओ बेटा। चलो मान लेते हैं कि अभी तक का डेटा तुम लोगों को क्लियर हो रहा होगा। ये कब तक वैलिड है, ये वाली बात कब तक वैलिड है प्यारे बच्चों? ये बात हर उस कीटोन के लिए वैलिड है जिसमें केवल एक ही कीटो कंपाउंड है। जिसमें एक ही कीटोन ग्रुप है ना, उसमें हमेशा keto form is more stable than enol form, no if and but. Next देखिए, एक होता है डायड सिस्टम, एक होता है ट्रायड सिस्टम, एक होता है स्पेस टोटो सिस्टम। इसी को पैरा टोटो सिस्टम के नाम से भी जानते हैं। कुल मिला के बात यह है कि डायड सिस्टम के अंदर जो हाइड्रोजन है वो कितने मॉलिक्यूल पर घूम रहा होगा? दो मॉलिक्यूल पर। नहीं ये बात समझ में? अरे हाँ या ना? तो मैं क्या लिखूँगा इसको कि इसके अंदर, इसके अंदर कितने एटम पर हाइड्रोजन का टू एंड फ्रो मोशन हो रहा होगा? टू एटम पर। और ट्रायड में जो अभी दिखाई रखा है एक, दो और तीन। समझ में आ रहा नहीं आ रहा? अरे बोलो। कंसर्न ये है कि यहाँ पर वन कॉमा थ्री के बीच में टू एंड फ्रो मोशन है, और यहाँ पर क्या होगा बेटा वन कॉमा टू के बीच में, तो यहाँ पर कितना होना चाहिए? थ्री एटम। और स्पेस तो स्पेस है बेटा, यहाँ पर कितना हो जाना चाहिए? मोर देन <coughs> गेम आ गया होगा समझ में। यहाँ तक कोई दुख दर्द किसी बच्चे को नहीं होना चाहिए। सर क्या कह रहे हैं भाई, मैंने शुद्ध भाषा में तुम लोगों को समझाने की कोशिश करी है कि कीटो हो या टोटो हो। सर आप एक बात कह रहे थे सर, इसका नाम डायनामिक क्यों रखा? डायनामिक का मतलब ही मोशन है, डायनामिक इक्विलिब्रियम, थर्मोडायनामिक है ना। फिजिक्स में भी कुछ पढ़ते हो ऐसा, फिजिक्स में भी ऐसे थर्मो है। इसके अलावा स्टैटिक्स, डायनामिक कुछ पढ़ते हो, है ना, डायनामिक थियरी ऐसा कुछ एक है, अब इतना याद नहीं आ रहा भाई, बारह साल तेरह साल हो गए ट्वेल्थ करे हुए। बहुत ध्यान से आप लोग इसको देखिए। अब इतनी बातें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी, यहाँ तक कोई डाउट किसी बच्चे को है नहीं। तो मैं क्या कह रहा था आपको सर, आप एक बात बताओ सर, क्या ये और ये आइसोमर हैं? मैं कहूँगा बिल्कुल है। एक बात और बताऊं, आप याद करो, मैंने आपको बताया था कीटो और इनॉल के अंदर फंक्शनल आइसोमेरिज्म भी होता है, लेकिन क्योंकि टोटो को प्रेफर करते हैं बिकॉज राइट फ्रॉम सीपी, तो इसलिए टोटोमर बोल देते हैं, अन्यथा इनके बीच में फंक्शनल आइसोमर भी होता है। आगे मेरी बात समझ में, ये पुरानी ज्ञान है जो आप लोगों को सिखाया गया था। इसके अलावा मैं क्या कह रहा हूँ, देखो जो प्रीवियस आपको पढ़ाया गया था, जितने भी अभी आइसोमर्स पढ़ाए आप लोगों को, वो एक दूसरे में इंटरकन्वर्टेबल नहीं थे, लेकिन दे आर इंटरकन्वर्टेबल। और अगर ये इंटरकन्वर्टेबल हैं इसलिए इनको बोलते हैं डेस्मोट्रॉपिज्म। क्या बोलते हैं इनको? डेस्मो। आगे बात समझ में। इसके अलावा इसको why it is known as प्रोटोट्रॉपी, prototropic या प्रोटोट्रॉपी क्यों बोलते हैं सर? क्योंकि प्रोटॉन का ही क्या हो रहा है, मोशन हो रहा है, इसलिए इसको बोलते हैं प्रोटोट्रॉपी। चलो सर बात समझ में आ गई आपकी, आप कह रहे हो तो ठीक ही कह रहे होंगे। आ जाओ भाई, कैसे देखकर बताएँ कि टोटोमेरिज्म प्रेजेंट है या नहीं?
अधिकतर मतलब 90% चांस है कि वो आपसे डायरेक्ट यही पूछ ले कि टोटोमर शो करेगा कि नहीं करेगा। 10% चांस है कि घुमा के पूछे कि इनमें से कौन सी फॉर्म स्टेबल होगी, और 1% चांस है, 100% चांस है घुमा के ही पूछेगा, ठीक है ना। ये समझ लो, ये बेसिक बेसिक की दुनिया अब धीरे धीरे खत्म होती चली जा रही है। अगर आप सी यू ई टी पढ़ रहे हो तो और भी अच्छी बात है, फिर तो वहाँ यही आएगा। चेक अल्फा हाइड्रोजन, सबसे पहले चेक करना है अल्फा हाइड्रोजन। मेरी बात बहुत ध्यान से सुन लो, अल्फा हाइड्रोजन चेक करने का मतलब अल्फा कार्बन का हाइड्रोजन है, ऐसा नहीं कि कंपाउंड जुड़ा हो इसी के जस्ट बगल वाला hydrogen alpha carbon alpha hydrogen बता दो, नहीं। जो भी आपका सिस्टम है, सी डबल बॉन्ड हो या सी डबल बॉन्ड, कुछ भी ये जो सिस्टम जो है, कीटोन है, एल्डिहाइड है, कार्बोक्सिलिक जो भी है, उसके जस्ट बगल वाले कार्बन का हाइड्रोजन है, ना कि बगल वाला हाइड्रोजन। दोनों बातें में अंतर है। Check alpha hydrogen after trapping H positive ion by a base. अरे बात समझो, ये क्या बोला है मैंने, तुम्हारा नाम बेस है, तुम हमारे H plus को ट्रैप करते हो, तो जैसे ही ट्रैप करोगे तो इस पर क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, और नेगेटिव के अंदर अगर रज्जो है तो मतलब ये टोटोमर शो करेगा ही करेगा। नहीं समझ में आया? इसका मतलब ये हो गया सर कि मैंने लिखा है कि H ion by the base, negative charges appear which involve in the resonance, always show the tautomer. Are you getting my words और नॉट? हाँ या ना? मैंने बोला अगर एक मॉलिक्यूल के अंदर H plus ion को बेस से बाहर निकालने के बाद बने हुए नेगेटिव चार्ज को रज्जो मिल रही है तो वो हमेशा टोटोमर शो करेगा। खत्म। आगे बात समझ में। दूसरी बात, मोनोकीटो सिस्टम जो भी होंगे, जो कि मैंने बताया अभी, उनकी स्टेबिलिटी ज्यादा होगी as compare to enol form. उनकी स्टेबिलिटी हमेशा क्या होगी बेटा जी, ज्यादा होगी किससे, इनॉल फॉर्म। अब सारी बात घूम घाम के कहाँ आ जाती है, रज्जो पर आ जाती है। नेगेटिव चार्ज में जितना ज्यादा कॉन्जुगेशन होगा उतना ज्यादा क्या पाया जाएगा बेटा, इनॉल फॉर्म की स्टेबिलिटी पाई जाएगी। आगे बात समझ में, चलो चेक कर लेते हैं और बेसिक को आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं। मुझे लगता है इसको आप लोग नोट कर लेंगे, कर लेंगे आराम से, पक्का। चलो सवाल करेंगे तो सीख जाएँगे। जी सवाल बस इतना है कि टोटोमर शो करेगा या नहीं करेगा, ठीक है, करेगा या नहीं करेगा, इतना सा सवाल होता है हम लोगों का बस। देखो भाई इधर आ जाएँगे सभी, इधर आ जाएँगे प्यारे बच्चों सभी। ये देखिए मैंने बोला कि मेरे पास एक फंक्शनल ग्रुप ये दिखाई दे रहा है, ऑल दो फंक्शनल ग्रुप तो एल्डिहाइड है, लेकिन ठीक है C double bond O keto group दिखाई दे रहा है। <coughs> इसके जस्ट बगल वाले कार्बन को अल्फा बोल देना चाहिए, इसके राइट में तो कोई अल्फा कार्बन नहीं है। क्या इस अल्फा कार्बन के पास हाइड्रोजन है? है। और अगर हाइड्रोजन है तो क्या उसी को आप लोग मूव कराते थे, और मूव करा के इस हाइड्रोजन को कहाँ पहुंचा दोगे, इसके ऊपर। आप चाहो तो यहाँ पर लिख भी सकते हो किसी बेस की प्रेजेंस में बनने वाला कंपाउंड सर कुछ ऐसा ही होगा।
जब डबल बॉन्ड को नीचे लाओगे तभी तो नेगेटिव चार्ज आएगा ऑक्सीजन के ऊपर, और ऐसा होगा तभी क्या बनेगा यहाँ पर, गेम बनेगा। और थोड़ा मैं अच्छी तरीके से इसको सिखाना चाहूँ तो देखो, जब ये इधर मूव करेगा ना बच्चा तो यहाँ बन जाएगा नेगेटिव चार्ज, ये बात सही है। और ये इधर मूव करेगा क्योंकि ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो यहाँ क्या बन जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। थोड़ा फील करना, आप खुद ही बताओगे क्या पॉजिटिव नेगेटिव देखते रहेंगे या दोस्ती कर लेंगे। आगे बात समझ में? तो डबल बॉन्ड ही तो बनेगा, रट्टा भी क्या है इसमें। चलो इसके बाद देखते हैं भाई, बहुत ध्यान से देखो, इसके बाद चीज़ों को देखते हैं, बहुत ध्यान से चीज़ों को सीखने की कोशिश करो। <clears throat> बताइए क्या ये टोटोमेरिज्म शो करा इसने? आप बोलेंगे सर बिल्कुल करा। क्या इसने टोटोमर शो करेगा? आप कहेंगे देखो सर ये रहा अल्फा हाइड्रोजन, क्यों निकुंज कहाँ है? निकुंज अल्फा हाइड्रोजन है या नहीं? होगा, बिल्कुल होगा, लाओ डंडा, है ना। सी डबल बॉन्ड ओ के बगल में कार्बन चेक करना है, कार्बन का हाइड्रोजन होना चाहिए, इसी का हाइड्रोजन है ये तो, इसका मतलब ये टोटोमर शो नहीं करेगा। ये करेगा क्या सर? फंक्शनल ग्रुप ये दिखाई दे रहा है, इसके लेफ्ट में तो नहीं है हाइड्रोजन, क्या इसके राइट में है हाइड्रोजन? सर कार्बन है, कार्बन के पास हाइड्रोजन है, बिल्कुल करेगा। अब क्या करेगा वो बाद में करेंगे, लेकिन ये समझ में आ गया कि टोटोमर तो शो करेगा, करेगा। यहां जाओ, क्या ये टोटोमर शो करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा सर, क्योंकि इस कार्बन के पास अंदर डबल बॉन्ड लगे हुए हैं, तो यहाँ पर कोई हाइड्रोजन नहीं है, और हाइड्रोजन नहीं है तो ये टोटोमर शो नहीं करेगा। अगला देखो, नेक्स्ट आ जाओ भाई, पांचवें पर बात करें, टेंथ के बारे में बात बाद में करेंगे, इंपॉर्टेंट सवाल है भाई। देखो बताओ क्या करेगा शो? आप कहेंगे देखो सर ये कार्बन है, ये डबल बॉन्ड, ये देखो सर यहाँ पर एक हाइड्रोजन है। अच्छा, अगर यहाँ पर हाइड्रोजन है तो डबल बॉन्ड को यहाँ बना देगा फिर तो, तो इस कार्बन के पांच बॉन्ड बन जाएंगे, तो इसका मतलब ये कभी भी टोटोमर शो नहीं करेगा। अगला सवाल, क्या ये भाई साहब करेंगे टोटोमर? क्या ये टोटोमर शो करेंगे? सोचो, आप कहोगे कि सर बिल्कुल अल्फा हाइड्रोजन देख लो सर, ये अल्फा हाइड्रोजन सर नहीं है, ओहो तो ये शो नहीं करेगा। लेकिन सर ने एक बात बताई थी, तुम क्यों केवल और केवल ट्रायोड सिस्टम पर ही अटक जाते हो? क्या कोई स्पेस सिस्टम नहीं हो सकता? और अगर हो सकता है तो क्या आप लोगों को इसका कोई हाइड्रोजन दिखाई नहीं दे रहा? भाई दो दो हाइड्रोजन होंगे यहाँ, जब एक हाइड्रोजन को तुम बाहर कर दोगे तो इस पर कौन सा चार्ज आ जाएगा? नेगेटिव। और क्या नेगेटिव रेजोनेंस आएगा? नहीं बात समझ में। इस नेगेटिव से क्या आ जाएगा? रेजोनेंस। बेटा रेजोनेंस क्या था? डबल सिंगल नेगेटिव है, रेजोनेंस है या नहीं? तो नेगेटिव यहाँ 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 घूमता हुआ ऑक्सीजन पर पहुंच जाएगा, ऑक्सीजन पर पहुंच जाएगा, जो एच तुमने यहाँ निकाला वो ऊपर पहुंचेगा। नहीं आई बात समझ में? पहली बात तो समझो कि ये टोटोमर शो करेगा, ये कंपाउंड टोटोमर शो करेगा। आप एक समझ में आई बात मैंने क्या बोला? क्या बोला मैंने? सर हाइड्रोजन जहां से निकले निकालो, नेगेटिव चार्ज का देखो क्या रेजोनेंस पॉसिबल है, अगर पॉसिबल है तो टोटोमर करेगा। आगे बात समझ में? चलो सर यहाँ आ जाते हैं सर, आप बताइए, आँखें खोलिए सर। सर यहाँ से तो नहीं निकाल सकते, आपने बता दिया कि एक कार्बन पर जो है अब रिंग के अंदर एलीन सिस्टम नहीं बनता। यहाँ बता दो सर, यहाँ कोई हाइड्रोजन है अभी? नहीं, चार बॉन्ड बनाए हुए। क्या यहाँ है? यहाँ है। तो एक काम करते हैं, हम ना इस वाले को निकाल देते हैं यहाँ से, ये सी एच टू और ये एच है, भाई एच को मैंने बाहर निकाल दिया तो इस पर क्या हो गया? नेगेटिव। क्या ये नेगेटिव रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स में है? नहीं है। कैसे पता लगता है? डबल सिंगल, फिर से सिंगल आ रहा है ना, दो सिंगल एक साथ नहीं रह सकते, एक के बाद क्या चाहिए? डबल चाहिए। तो इसका मतलब डबल सिंगल सिंगल नेगेटिव बनना है, ये कोई भी रेजोनेटिंग सिस्टम ना होने की वजह से कैसा है? टोटोमर नहीं बनेगा। फील कर गए? मैं एक ही बार में आपका लेवल उठा रहा हूं, बस दो चार मिनट का समय दो और चीजें बिल्कुल घुमा के तुम्हारे दिमाग में फिट कर दूंगा, इसलिए बहुत ध्यान से देखो। यहां आ जाओ, आप देखते हैं सर, देखो यहां तो सर नहीं करेगा माना, लेकिन अगर मैं इस कार्बन से इस हाइड्रोजन को रिलीज कर लेता हूं, ऐसा करने से इस कार्बन पर बनेगा नेगेटिव, और नेगेटिव बन गया तो double single negative in the resonance. Are you getting my words और नॉट? आपने नीचे देखा था डबल सिंगल सिंगल, लेकिन यहां देखो डबल अगला ही सिंगल है और फिर क्या है? नेगेटिव है, तो मतलब टोटोमर शो करेगा। मजा आ गया? बोलो, अरे फील कर पा रहे हो? पढ़ाई वही है जो भूख प्यास मिटा दे और चीजों को अच्छी तरीके से समझा दे। आगे देखियो, नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो, आ जाओ, बताओ तुम्हारी दृष्टि में करेगा ये? अधिकतर बच्चा सोचेगा सर देखो यहाँ हाइड्रोजन नहीं है, आपने मना कर दिया, नहीं करना। सर यहाँ भी नहीं है, सर यहाँ भी नहीं करते, सर यहाँ आ जाओ, क्या यहाँ है? यहाँ भी नहीं है। फिर अगला देखो, यहाँ है नहीं, यहाँ देखो, यहाँ देखो, इस हाइड्रोजन को हटाओगे तो इस ऑक्सीजन पे कौन सा charge? Double single negative, double single double, double single double, पहुंच गया नेगेटिव ऑक्सीजन पर। बोलो हाँ या ना? अरे बोल तो दो, तो मतलब क्या शो करेगा? टोटोमर। नहीं फील हुआ? फील हो गया? अगला देखो, ये बता दो, करेगा या नहीं करेगा? कैसे पता लगता है सर? देखो सर यहाँ तो बात नहीं है, ये सिस्टम है अपना, यहाँ है नहीं, यहाँ भी नहीं है, क्योंकि यहाँ तो सर ये सी एस थ्री ग्रुप है और ये क्या है? सी एस थ्री। यहाँ देखेंगे तो यहाँ तो मतलब ही नहीं है सर, क्योंकि बीच में कोई डबल बॉन्ड का सवाल ही नहीं है, तो रेजोनेंस कैसे शो करेगा? नेगेटिव। ठीक है, अब इस पर आ जाते हैं जरा, ये सी एच टू करके इसको एच को इधर लगा दूं, एच लगा दूंगा, एच को बाहर कर दूंगा तो यहाँ कार्बन पर नेगेटिव आ जाएगा। तो देख जरा, डबल सिंगल सिंगल नेगेटिव, बोलो बात समझ में आई या नहीं आई? तो क्या कुछ कर सकता है? नहीं करेगा यार। भाई ये डबल है, फिर ये सिंगल है, फिर से सिंगल आ रहा है ना, और फिर नेगेटिव है, मतलब ये टोटोमर ना शो कर पाएगा बेटा, ये ना कर पाएगा टोटोमर शो, नहीं फील कर पाए। हाँ या ना में जवाब तो दे दो, कर पा रहे हो आप लोग? तो ये टोटोमेरिज्म शो नहीं कर पाएगा। यहाँ तक कोई दुख दर्द वाली बातें नहीं होंगी। गेमर समझ में आ गए गेम कैसे करना है भाई, बताओ जल्दी से बता दो, क्या ये डेटा हमारी क्लास के सभी बच्चों को समझ में आ गया? यहाँ तक कोई दुख दर्द वाली बात नहीं है। आगे मूव करें, आओ भाई असली सवालों पर मूव करते हैं। बताओ टोटोमर शो करेगा कि नहीं करेगा? मेरे को बताइए। डीपीएस में पढ़ने वाले बच्चों से उम्मीद ज़्यादा होती है और पढ़ाने वाले टीचरों से भी। बताओ जल्दी बोलो। एक कोटा में एक सर हैं, उनसे मैं बात कर रहा था तो बड़ा जलील टाइप का कर रहे थे। मैंने बोला डीपीएस में पढ़ा रहा हूँ सर। डीपीएस वहाँ पढ़ाते हैं? मैंने सर हमारे यहाँ तो पढ़ा लेते हैं। अच्छा तुम्हारे यहाँ पढ़ा लेते हैं, समझ रहे हो? ऐसे बोला डीपीएस, डीपीएस में कहाँ पढ़ाते हैं? एंट्रेंस एंट्रेंस कहाँ पढ़ाते हैं? सीबीएसई टाइप का चलता है वो। सही बात है क्या? साहब कह रहा हाँ सर बात तो सही है। <laughs> हर डीपीएस में नहीं पढ़ाते। चलो बताओ, यहाँ बताओ, करेगा कि नहीं करेगा? गधा बच्चा क्या कहेगा? ये बराबर में देखेगा, ये है ही नहीं सर, ये कैसे कर जाएगा सर, एक हाइड्रोजन है सर, कैसे काम चलेगा? लेकिन समझदार बच्चा देखेगा ये घूमता हुआ यहाँ आएगा, वो देखेगा इस H plus को, ऑल दो दो हाइड्रोजन है यहाँ, पता ये कि समझ लो, तो जो H plus यहाँ से बाहर निकलेगा ये इस पर लगाएगा नेगेटिव, नेगेटिव, तुम देख रहे हो, conjugation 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 oxygen, घूम फिरा के ये वाला हाइड्रोजन जो निकला है वो कहाँ जाएगा? यहाँ इनॉल फॉर्म बनेगी, और ये इनॉल बहुत स्टेबल होगी क्योंकि हाईली कॉन्जुगेटेड है। क्या मेरी बात समझ में आई आप लोगों को? बताओ। तो ये डेटा क्लास के सभी बच्चों को क्लियर हो जाना चाहिए, यहाँ तक कोई डाउट किसी बच्चे को नहीं रहना चाहिए। आगे मूव करता हूँ भाई, क्वेश्चन नंबर बारह, करेगा कि नहीं करेगा? कैसे दिखाई दे रहा है तुम लोगों को? करेगा, क्योंकि सर यहाँ कार्बन नजर आ रहा है, इस कार्बन के पास यहाँ कोई डबल बॉन्ड थोड़ी है सर, ये क्या है? हाइड्रोजन होगा इसके पास एक, हाइड्रोजन को बाहर निकालो, कार्बन कैसा हो गया? नेगेटिव। देखना डबल सिंगल नेगेटिव, फील कर पाए? डबल सिंगल नेगेटिव यानी कि रज्जो, रज्जो है तो टोटोमर करेगा। ठीक है भाई, अगला देखो थर्टीन पा जाओ, बताओ करेगा क्या सर? इस हाइड्रोजन को देखो सर, इसको देखना सर, यहाँ से कुछ करवा दें क्या? अरे कैसे करवा दोगे, यहाँ सी एच टू है, यहाँ सी एच टू नेगेटिव है, आगे क्या है? सिंगल सिंगल पड़ गए दोनों, तो मतलब नहीं करेगा। लेकिन ये भाई करेगा, एक भी कर रहा हो तो करता है प्यारे बच्चों।
टोटोमेरिज्म होगा, यहाँ पर टोटोमेरिज्म होगा। फील कर पा रहे हो आप लोग? चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट बहुत ध्यान से देखेंगे सभी। मैं कह रहा हूं अब हम लोग मूव कर जाते हैं इनॉल फॉर्म कैसे बनती है, ठीक है। या मैं बोलूं इनॉल फॉर्म की स्टेबिलिटी किन बातों पर डिपेंड करती है, तो बहुत ध्यान से देखिए। एक रह गया, करेगा करेगा सर। ये अल्फा हाइड्रोजन दिखाई दे रहा है किसी को? मारूंगा बहुत। ये अल्फा हाइड्रोजन कैसे दिखाई दे जाएगा? फंक्शनल ग्रुप के जस्ट बगल वाले कार्बन को बोलते थे, ये थोड़ी अल्फा यहाँ है, है सर। फिर यहाँ डबल बॉन्ड बना दोगे? नहीं बना पाओगे। डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड कैसा कंजुगेशन? रेजोनेंस कहाँ मिला? तुम खत्म हो। दोबारा सुनो, सुन ले, इस H plus को तू बाहर निकालने की बात कर रहा, तू इस नेगेटिव को यहाँ लगा देगा, डबल बॉन्ड के ऊपर नेगेटिव लगा रहा है तू, कितना बड़ा रिपल्शन, कितना बड़ा पाप कर रहा है। नहीं, पहले से इलेक्ट्रॉन के साथ और फिर एक नेगेटिव आ जाए। बात समझ में आ रही नहीं आ रही? हाल ही अनस्टेबल स्पीसीज बनेगी। अब देखो मैंने बना भी दिया है, इस H plus को बाहर निकाल कर इस पर नेगेटिव लगा, देख डबल सिंगल नेगेटिव, फिर देख डबल सिंगल डबल, ये घूमता हुआ नेगेटिव घूमता हुआ घूमता हुआ यहाँ आ जाएगा, फिर H इसका दोस्त इसका साथी इसका सखा यहाँ आ जाएगा और बन जाएगा क्या? इनॉल। नहीं फील कर पाए, कर पाए या नहीं कर पाए? आ जाओ भाई। इनॉल फॉर्म में be more stable than keto form. Enol form जो है कीटो फॉर्म से ज़्यादा स्टेबल हो सकती है। कब? जब तीन फैक्टर काम कर रहे हो मेनली। <clears throat> सर इसमें टू सिंगल बॉन्ड होने होंगे ना नेगेटिव और डबल बॉन्ड के बिकम क्वेश्चन नंबर थर्टीन। ठीक है, ठीक है बेटा, ये, ये वाला एच चला जाएगा, इनके साथ नहीं जाएगा। ठीक है शुभम इधर आ जाओ। एरोमेटिक रेजोनेटिंग और hydrogen bonding, aromatic, aromaticity, resonance और हाइड्रोजन बॉन्डिंग। कंसर्न ये है, अगर, अगर एक कीटो फॉर्म से इनॉल फॉर्म में कन्वर्ट कर रहे हो, पहले वो एंटी एरोमेटिक हो या नॉन एरोमेटिक हो, उससे वो एरोमेटिक में कन्वर्ट हो जाए तो बोलेंगे इनॉल का कंटेंट ज़्यादा है, पहली बात। दूसरी बात, किसी भी प्रकार से हाइड्रोजन बॉन्ड बन रहा हो, हाइड्रोजन बॉन्ड मतलब स्टेबिलिटी, और जनरली इंट्रा ही बनाएंगे विद इन द मॉलिक्यूल, तो मतलब ये भी स्टेबिलिटी कंडीशन है किसकी, इनॉल की। तीसरी बात, तीसरी बात हमारे पास आती है जिसको हम लोग बोलते हैं रज्जो, और रज्जो तो तुम लोग जानते हो, जितनी ज़्यादा रज्जो उतनी ज़्यादा इनॉल की स्टेबिलिटी। ये डेटा हम लोगों ने पहले ही बता दिया था, पर याद रहे क्रॉस कॉन्जुगेशन ना हो। क्रॉस कॉन्जुगेशन क्या होता है, आपका नेगेटिव आयन डिस्टर्ब ना हो जाए कि राइट में जाऊं कि लेफ्ट में जाऊं।
आई बात समझ में? क्लियर मेरी बात? तो जब डिस्टर्बेंस होती है तो उस केस में क्या हो जाता है? अनस्टेबिलिटी मिलती है, क्रॉस कॉन्जुगेशन में सिखा देंगे अभी। चलो इधर आओ, सवाल दे रहा आप लोगों के सामने। C H three C double bond O C H C O C H three. समझदार बच्चा क्या काम करेगा? इसको हटाएगा, इसको हटाएगा, इसको हटाएगा। सर मोस्ट एसिडिक हाइड्रोजन को हटाओ। अब मोस्ट एसिडिक कौन होगा सर? जो इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के या ग्रुप के बीच में आए, सेंटर वाला, तो इस H plus को हटा दे, बन गया नेगेटिव। अब तेरी मर्जी है, क्योंकि यहाँ पर भी सिमेट्री और यहाँ पर भी सिमेट्री है, इसको इधर ले जाएगा और इस डबल बॉन्ड को इधर ले जाएगा। नहीं फील कर पाए, अरे हाँ या ना में जवाब दे दो। ये, ये भाई साहब कहाँ चला जाएगा ऊपर, और ये वाला एच कहाँ जाएगा, इधर आ जाएगा। तो मतलब कंसर्न ये है कि कंपाउंड बनने वाला क्या हो जाएगा, C H three C O H, ये भाई साहब अपना डबल बॉन्ड, ये सी एच, ये सी डबल बॉन्ड ओ और ये सी एच थ्री। समझ में आया है नहीं आया? और इनके बीच में कुछ कुछ होने लगा, और इस कुछ कुछ का ही नाम क्या है बेटा जी, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, और प्यार से बोलते हैं इंट्रा हाइड्रोजन। और जहां होगी इंट्रा, इंट्रा, इंट्रा मतलब हाइड्रोजन बॉन्डिंग, वहां बनेगी enol is more stable. Enol की स्टेबिलिटी क्या होगी, ज़्यादा होगी किससे, कीटो से। मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि कीटो से बहुत ज़्यादा बन गया, मतलब मेरे अनुसार अभी इस केस में हाइड्रोजन बॉन्ड बनने के बावजूद भी सात परसेंट है ये, अभी ये ज़्यादा ही है, नाइन्टी थ्री ये है। लेकिन कुछ और भी केसेस हैं जहां पर ये चीज़ें बदल जाएंगी, अभी सिखाते हैं आप लोगों को। अभी ये डेटा जो है आप लोगों को सिखाते हैं, बहुत ध्यान से चीज़ों को कवर करने की कोशिश करेंगे भाई सभी बच्चे, बहुत ध्यान से चीज़ों की को समझने की कोशिश करेंगे। ये वाला कंपाउंड हमने उल्टा लिखा है, यहाँ पर ये कंपाउंड बनता है सात परसेंट और ये कितना बन जाता है बेटा ninety three, due to the hydrogen bonding, right. Enol form is more stable due to the hydrogen bonding. इधर आओ, इधर आ जाओ ध्रुव, बहुत ध्यान से देखो, ठीक है। तो ये डेटा क्लास के सभी बच्चों को समझ में आ गया बेटा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन मैंने बोला H plus को बाहर निकालेगा अनुभव, तो ये बनेगा नेगेटिव। अब नेगेटिव के साथ ये पूरा कॉन्जुगेशन है, ऑक्सीजन के ऊपर डायरेक्टली क्या आ जाएगा, नेगेटिव आ जाएगा, राइट। तो डेटा समझ में आ गया आप लोगों को, बोलो यस और नो। चलें आगे मूव करें, चलो सवाल देखिए और बहुत ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए। इधर आएंगे सभी, आप सबसे ज़्यादा एसिडिक हाइड्रोजन को तो पहचान ही चुके होंगे। जब ये भाई बाहर निकलेगा तो ये नेगेटिव चार्ज यहाँ आ जाएगा, हाँ या ना। अब सर इसके पास दो विकल्प हैं, या तो यहाँ जाए या तो यहाँ जाए, क्योंकि सिमेट्री तो नहीं है। अब ये कहाँ जाने की कोशिश करेगा उसको समझो। सुनो, आप एक बात बताइए मुझे, आप मुझे एक बात बताइए, क्या इसके पास भी लोन पेयर हैं?
हाँ या ना? तो इस नेगेटिव चार्ज को ये पहले इधर जा सकता था, इधर जा सकता था, लेकिन अब ये नेगेटिव चार्ज राइट साइड में जाएगा तो कम स्टेबल रहेगा। क्यों? उसका रीजन है क्योंकि ये डबल बॉन्ड पहले से ही रेजोनेंस बचा चुका है बराबर वाले ऑक्सीजन के साथ। क्या फील करवाए? तो इसलिए इसकी मजबूरी है कि यहीं जाएगा। इसको बोलते हैं क्रॉस कॉन्जुगेशन, इधर और इधर। क्या फील कर पा रहे हो? जैसे यहाँ तो कॉन्जुगेशन इस डायरेक्शन में आ रही है और यहाँ कॉन्जुगेशन इस डायरेक्शन में आ रही है। नहीं फील कर पाए? हाँ या ना? कुछ तो बोलो। जबकि इससे पहले में कॉन्जुगेशन की एक फिक्स डायरेक्शन थी। कैसे? नेगेटिव चार्ज है, ये ऐसे जाएगा तो फिर ये ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे। नहीं सीख पाए? ये एक डायरेक्शन में चल रहा है और ये क्या बेटा क्रॉस डायरेक्शन में चल रहा है, और इस वजह से इसकी इनॉल फॉर्मेशन थोड़ी कम स्टेबल होगी। नो डाउट यहां पर बनने वाला कंपाउंड क्या होगा? C two H five C O H, ये डबल बॉन्ड आएगा बीच में, ये सी एच आएगा, या सी, ये डबल बॉन्ड ओ, ये ओ और ये सी टू एच फाइव। समझदार बच्चा ये बात जानता है कि भले ही इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, उसके बाद भी सात परसेंट ही बनना है, पाँच छः सात परसेंट। इसकी स्टेबिलिटी अब भी ज़्यादा है कीटो फॉर्म की। इंपॉर्टेंट है ये। जनरली बच्चों के दिमाग में डाला जाता है कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी तो इनॉल इज मोर स्टेबल। भैया कंडीशन है, अगर ईस्टर ग्रुप आ जाए तो जो राइट वाला सी डबल बॉन्ड ओ है उसका कॉन्जुगेशन ब्रेक हो जाता है और फिर नेगेटिव चार्ज के साथ कॉन्जुगेशन नहीं रहता। हमारी कंडीशन क्या थी कि जो हाइड्रोजन के बाद नेगेटिव चार्ज बने उसके साथ रेजोनेंस होना चाहिए, यहाँ तो बराबर वाले के साथ ही कर रहा है। क्या बात समझ में आ रही है, नहीं आ रही? तो ये डेटा आप लोगों के दिमाग में होना चाहिए। अगले सवाल, सुंदर सवाल, महफिल बनाने वाले सवाल, देखो जरा। सवाल बेसिक है, वैसे मुश्किल नहीं है। Arrange in enol content. Enol content मतलब किसकी इनॉल फॉर्म ज़्यादा स्टेबल होगी। क्या रूल था अपना बताओ सर? रूल बड़ा सिंपल था, क्या कि जहां पर रेजोनेंस ज़्यादा हो वहां इनॉल फॉर्म ज़्यादा। समझ में आ गई बात? दूसरा एरोमेटिक कंपाउंड आ रहा हो तब भी इनॉल फॉर्म ज़्यादा। तीसरा हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही हो। अब सर हाइड्रोजन बॉन्डिंग का तो सवाल नहीं है सर, यहाँ रेजोनेंस देखेंगे। आप मुझे एक बात बताओ कि जैसे ही H plus को तुम बाहर निकालोगे तो पिक्चर बिकम, और ये नेगेटिव चार्ज बेटा ये NO2 ना ऐसा दिखता है, आप लोग जानते हो नेगेटिव सिंगल डबल के बीच में होगा क्या रेजोनेंस, और रेजोनेंस होता रहेगा। बात समझ में आती है? यहाँ से जब पिक्चर जाएगी तो नेगेटिव, अब चांस बढ़ गए, अब एक नहीं है दो दो है, चॉइस है किसके पास जाना है। हाँ बस समझ में आ रही है नहीं आ रही? तो negative is quite more stable, ऐसे घूमेगा, ऐसे घूमेगा, ऐसे घूमेगा, ऐसे घूमेगा, मतलब इट इज मोर रेजोनेटिंग। यहाँ आ जाओ तो समझ में आ गई होगी ये भी बात कि अब तो बहुत ही ज़्यादा। तो कोई पूछे कि इनॉल कंटेंट के ऑर्डर में अरेंज कर दो तो भैया ड्यू टू रेजोनेंस पिक्चर ऐसी होगी।
कितने बच्चों को बात बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है, रेजर है कि सर मजा आ रहा है सर, बिल्कुल डेटा क्लियर है, हंड्रेड परसेंट प्रोग्राम चल रहा है। ठीक है बेटा, रेजोनेंस बढ़ने से इनॉल कंटेंट बढ़ गया। आगे आओ, ये पिक्चर दिखाई दे रही है, ये वन ऑफ माय फेवरेट सवाल है भाई। मैं आपको बता रहा हूँ क्यों फेवरेट है, क्योंकि यहाँ दो कॉन्सेप्ट एक साथ लगेंगे। सबसे पहली बात, सबसे पहली बात, अगर कहीं एक कीटो ग्रुप आ रहा है, कहीं एक कीटो ग्रुप आ रहा है, तो उसका, उसका कीटो फॉर्म हमेशा स्टेबल रहेगी एज कंपेयर टू इनॉल। ये बात मैंने पहले ही बताई आप लोगों को, बताइए क्या दो आ रहे हैं तो इट मे बी पॉसिबल कि इनॉल ज़्यादा स्टेबल हो और उसके लिए तीन फैक्टर सर ने आप लोगों के साथ डिस्कस कर ही लिए हैं। चलो भैया इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, इधर आ जाइए सभी। मैंने आपसे बोला कि मेरे पास है एक कंपाउंड जो कि ऐसा दिखता है। अब समझदार को इशारा काफ़ी, वो ये बात जानता है कि इधर आ जाएगा डबल बॉन्ड, इसका एक हाइड्रोजन उठ के यहाँ आ जाता है, इनमें कुछ गुलू गुलू हो जाती है, मतलब हाइड्रोजन बॉन्ड हो जाती है। ये स्टेबल होता है, 93% तक पिक्चर पहुँच जाती है। यहाँ भी सर होगा तो ज़रूर, यहाँ भी होगा तो ज़रूर, लेकिन इसने काम बिगाड़ा है सर। ये जो लॉन पेयर है ना, ये ऐसे क्रॉस कॉन्जुगेशन मार जाते हैं। क्या फील कर पाए आप लोग? ये जो यहाँ नेगेटिव चार्ज बनेगा, ये क्या काम करेगा, क्रॉस कंजुगेशन मार जाएगा, और इसकी स्टेबिलिटी इसके कंपेरिजन में क्या होगी, कम होगी। यहाँ आ जाओ, यहाँ तो सर आपने गेम ही खराब कर दिया, यहाँ तो नेगेटिव की इच्छा ही नहीं है कि कहाँ जाऊँ, दोनों तरफ से इसके दोस्त लगे हुए, बोलो हाँ या ना, एक इधर से चला जाएगा, एक इधर से चला जाएगा। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? कुछ तो बोलो, गेम समझ में आया नहीं आया? इसका मतलब इसकी वैल्यू तो कम ही होगी। और ये कौन है भैया, कीटो। कीटो की तो कीटो फॉर्म ज़्यादा होती है, नॉल फॉर्म हमेशा बहुत बहुत कम। सर कितनी कम? टेन की पावर माइनस चार। मैं ये डेटा इसलिए लिख रहा हूँ ताकि आप लोग फील कर पाएँ, सेंस को फील कर पाएँ कि भाई अगर मैंने यहाँ पे इसको पाँच परसेंट, इसको ढाई परसेंट लिखा है तो टेन की पावर माइनस फोर तो बहुत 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 कम परसेंट है। बात समझ में आई या नहीं आई? <coughs> अरेंज करना था, करो। सबसे ज़्यादा इनॉल किसका बनेगा, ए, उसके बाद <coughs> सही है ना, उसके बाद <coughs> इनॉल फॉर्म के ऑर्डर में अरेंज करना, A then B then C, पहले से अरेंज है ये तो, ये तो पिक्चर क्या है आप लोगों के लिए, पहले से ही अरेंज कर रखी है, ठीक है, बिल्कुल सही है। चेक कर लेते हैं फिर भी कोई कंफ्यूजन ना हो जाए, ठीक है भाई, डेटा समझ में आ गया। अगला देखो, <coughs> ये एक रिंग दिखाई दे रही है, भाई साहब जाएँगे नेगेटिव चार्ज छोड़ के जाएँगे, और तुम लोग जानते हो कि नेगेटिव यहाँ चुप नहीं बैठेगा। नेगेटिव क्या काम करेगा, इलेक्ट्रॉन पेयर को यहाँ देगा और ये पिक्चर आगे चली जाएगी, यहाँ नेगेटिव आ जाएगा और इस नेगेटिव को ये जो एच पॉजिटिव है यही घेर लेंगे। तो इस कंपाउंड की फॉर्मेशन क्या बनी होगी देखो। सर हमें ना सर रेजोनेंस बनाने में दिक्कत आ रही है, सबको आती है, ठीक है ना, और आते आते सीख जाते हैं। क्या कितने बच्चे जानते हैं कि एक दो तीन, तीन कम, तीन पाई बॉन्ड का मतलब एरोमेटिक है? ये पहले क्या था सर, ये एस पी थ्री कार्बन है, नॉन एरोमेटिक था। अरे हाँ या ना में जवाब दे दो। एक भी कार्बन अगर एस पी थ्री मिल जाता है तो उसका नाम नॉन एरोमेटिक हो जाता है, और नॉन एरोमेटिक का मतलब एरोमेटिक में अगर चेंज हो रहा है तो नो डाउट वो स्टेबिलिटी क्या होगी, ज़्यादा होगी। इधर आ जाओ, तुम बताओ भाई, तुम यहाँ से जाओगे यहाँ जाओगे? बोला भाई ब्रेथ रूल के अकॉर्डिंग यहाँ से मत जाओ, एंगुलर स्ट्रेन बहुत ज़्यादा हो जाएगा, आप यहाँ से जाओ। तो यहाँ से अगर मैं जाता हूँ तो यहाँ पर दो हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन को निकाल लेते हैं। एक हाइड्रोजन को जब यहाँ से निकालेंगे तो यहाँ पर क्या बनेगा, नेगेटिव। इस नेगेटिव को तुम लोग जानते हो डबल सिंगल नेगेटिव, मतलब रेजोनेंस होगा। ये पिक्चर इधर जाएगी, ये पिक्चर इधर जाएगी और यहाँ नेगेटिव बनेगा। ऐसा करने से बनने वाला कंपाउंड कुछ ऐसा होगा। क्लियर मेरी बात? यहाँ आ जाओ, यहाँ देखोगे तो सर यही कंडीशन बनती है एक। जब ये कंडीशन बनती है तो यहाँ से एक हाइड्रोजन को रिमूव करके यहाँ लगा डालेंगे, इसको इधर लगाएँगे, इसको इधर लगाएँगे, तो ये पिक्चर कैसी दिखाई देगी? पिक्चर कुछ ऐसी दिखाई देगी सर। बताइए मुझे, इनकी स्टेबिलिटी का ऑर्डर मैं आपको अरेंज करना था। क्या इसका नाम एरोमेटिक तो इसका नाम एंटी एरोमेटिक है? दो पाई बॉन्ड का मतलब इवन पेयर, इवन पेयर का मतलब क्या हो गया, एंटी। यहाँ देखो, यहाँ देखो, इस कार्बन की तरफ देखो जरा, ये कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या? <clears throat> सी एच तीन चार तो नहीं है ये, ये भी क्या, अच्छा ठीक है ठीक है। आप ये वाला कार्बन देखना जरा, ये कार्बन कैसा दिखाई दे रहा है तुम लोगों को? S P three sigma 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 sigma. अरे हाँ या ना में जवाब दो, ये कैसा दिखाई दे रहा है आप लोगों को? एस पी थ्री दिखाई दे रहा होगा आप तुम लोगों को यार। हाँ आ तो ठीक है, फिर तो गेम ही खत्म हो गया। अगर मैं इस बॉन्ड को ऐसे ऊपर बना लूं तो ये वाला कार्बन फ्री हो जाएगा, और जब ये वाला कार्बन फ्री हो जाएगा तो ये पिक्चर कैसी हो जाएगी, S P three. S P three बोले तो नॉन एरोमेटिक। आप बताइए एंटी एरो और नॉन एरोमेटिक में कौन ज़्यादा स्टेबल होता है? एरोमेटिक, उसके बाद नॉन एरोमेटिक, उसके बाद एंटी एरोमेटिक। शायद समझ में आ गया होगा इन ऑल कंटेंट। बोलो बेसिक्स क्लियर है कि नहीं क्लियर? यहाँ तक कोई दुख दर्द है किसी बच्चे को? तो ये डेटा क्लास के सभी बच्चों को क्लियर हो जाना चाहिए, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए जी मूव कर लेते हैं आगे, ऐसा मानकर आप लोग घर पे लिखेंगे। अगला सवाल देखना, ये भी अपना फेवरेट सवाल टाइप का ही है, देखते हैं कौन बता सकता है। आर्यन बता सकता है बस, आर्यन बता।
सवाल ये, इनमें से किसका इनॉल कंटेंट ज़्यादा है? अरेंज करो इनॉल कंटेंट के ऑर्डर में, arrange into the order of their enol content. देखो प्यारे बच्चों, ये तीनों ही इनॉल फॉर्मेशन में आएँगे। ऐसा नहीं है कि अल्फा हाइड्रोजन ही होना चाहिए, हाइड्रोजन के आइसोटोप भी चल सकते हैं, मतलब लोअर मास से कॉन्सेप्ट है वो, राइट। आओ इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। यहाँ पर कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में कुछ कुछ मतलब बॉन्ड है, यहाँ पर कार्बन और डी के बीच में बॉन्ड है, और यहाँ पर कार्बन और टी के बीच में बॉन्ड है। कितने बच्चे जानते हैं कि टी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होती है डी से और हाइड्रोजन से? ये तो सभी जानते हैं। और जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम उसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस ज़्यादा, और जिसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस ज़्यादा मतलब स्ट्रेंथ ज़्यादा। नहीं आई बात समझ में? अभी नहीं आई। मैंने बोला टी, टी मतलब आइसोटोप है किसका? हाइड्रोजन का। डी मतलब हाइड्रोजन का क्या आइसोटोप है, और एक अकेला हाइड्रोजन है। मैंने बोला कि हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम और ट्राइटियम में अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का उल्टा लिख दिया मैंने ऑर्डर, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का ऑर्डर कौन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है बेटा? टी जो है वो कम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है किससे? डी से, देन एच से। लिखाया हुआ ऑर्डर है पीरियोडिक के अंदर, पता है? ये पहले भी यही लिख दिया था मैंने। अच्छा अच्छा ठीक है, तो कंफ्यूजन ना हो, सही है। Electronegativity of hydrogen is more than D then more than T. दिमाग में अगला कॉन्सेप्ट चल रहा होता ना, तो ये ऐसी मिस्टेक्स हो जाती है, माफ़ कर दिया करो। एच ए डी और टी है, माफ़ नहीं करोगे तो क्या कर लोगे, ठीक है। जैसा पढ़ा रहे हैं पढ़ो, डी है, ये टी है और ये एच है, राइट। अब एच की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, अच्छा इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है मेरे भाई? कम है। और जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है मतलब उसके अंदर क्या है बेटा, डिफरेंस क्या है ज़्यादा। और अगर डिफरेंस ज़्यादा है, और अगर डिफरेंस ज़्यादा है तो बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या होगी, ज़्यादा होगी। उसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या होगी, ज़्यादा। तो मैंने माना टी, इसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या ज़्यादा, बॉन्ड स्ट्रेंथ ज़्यादा है तो क्या इसके टी को तोड़ना आसान होगा? नहीं। किसको रिलीज करना आसान होगा? एच को, क्योंकि उसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या है, कम है। अरे समझ में आया नहीं आया? तो इसका मतलब इसके एच को जल्दी से रिमूव कर दोगे, ज़्यादा इनॉल बनेगा, खत्म। एक बार दोबारा सुन लो, हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है as compare to D, as compare to T. तो कार्बन और टी के बीच में जो बॉन्ड बनेगा वो मजबूत बॉन्ड है, उसके टी प्लस को तोड़ना मुश्किल होगा as compare to H plus, खत्म। जितना जल्दी जल्दी एच प्लस टूटेगा उतना जल्दी ऑक्सीजन पे जाके टिकेगा, इसलिए इसका इनॉल क्या होगा, ज़्यादा एज कंपेयर टू अदर। अगला सवाल, अच्छा सवाल, डी सवाल कहता है कि किसका इनॉल फॉर्म ज़्यादा होगा। सर ये हमने अभी अभी पढ़ा है, जस्ट अभी अभी पढ़ा है, आपने बताया था इसके अंदर कुछ कुछ रेजोनेंस हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। सर यहाँ भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाएगी, इसके एच को ऊपर ले जाओगे तो। लेकिन सर कौन सा कंपाउंड ज़्यादा स्टेबल होगा? सर ये वाला ज़्यादा स्टेबल होगा और ये सौ परसेंट इनॉल बनेगा, सौ परसेंट इनॉल। सर समझ नहीं आया, इसके एच को इधर ले जा, है ना, या इसके एच को इधर ले, किसी के एच को इधर ले जा, कंपाउंड क्या बनेगा मैं वो मैं बता देता हूँ। ये बन जाएगा ऐसे डबल बॉन्ड और ये बन जाएगा क्या बेटा ओ एच, और इसके जहाँ से एच लिया होगा वहाँ ऐसे बन जाएगा, हाँ या ना। इनके बीच में कुछ कुछ होने लगा, मतलब हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनेगी। बोलो हाँ या ना, ये बात समझ में आ रही है नहीं आ रही? यहाँ सर यहाँ क्या होगा, सर यहाँ मान लो इसको आप बनाने चलोगे तो ये ऐसे बनेगा और जो है ये ऐसे बनेगा, इसको ऐसे बनाओ ना फिर मैं ऐसे, और यह बन जाएगा ओ एच और ये बन जाएगा डबल बॉन्ड। बोलो हाँ या ना। इनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग। यार एक बात समझाऊं, ये आदमी फ्री है, इसको रोटेट कर सकते हो आप लोग, यूँ कर सकते हो रोटेट, अरे हाँ या ना। ये क्या करेगा, टू एंड फ्रो मोशन करते समय रोटेट होगा, इसको रोटेट कर दोगे नहीं, तो बताओ किसका इनॉल ज़्यादा स्टेबल है। इसका इनॉल इसलिए स्टेबल नहीं है क्योंकि रोटेट होने की कोशिश करेगा हमेशा, और सिंगल बॉन्ड के राउंड अगर बॉन्ड बनता है, रोटेशन होती है आप जानते हो, तो ये रोटेट होगा, रोटेट होगा तो बॉन्ड को ब्रेक करने की कोशिश करेगा, लेकिन यहाँ कोई ब्रेकिंग का सवाल ही नहीं है, रिंग फॉर्मेशन है। तो which one has more enol content, this one. नहीं सीख पाए, पल्ले पड़ रहा है, खत्म तो नहीं हो जाओगे, संभाल के रखोगे इस चीज़ को पक्का। चलो मान कर चल रहा हूँ पल्ले पड़ रहा होगा। आ जाओ अगला कॉन्सेप्ट, एक क्लास और लूंगा इसकी। देखो whenever, whenever CH2 group having two electron withdrawing group, then <clears throat> it is called active methylene. इसको क्या बोलते हैं बेटा, एक्टिव मिथाइलिन। जैसे CH2 कहीं लगाओ ना, CH2 इधर इधर कोई भी कार्बन का, तो बीच वाला बोलते हैं मिथाइलिन बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं, मिथाइलिन। IUPAC में सिखाते हैं इसको, एक्टिव मिथाइलिन बोलेंगे। और इसका इनॉल कंटेंट ज़्यादा होता है, और इसका इनॉल कंटेंट क्या बनेगा, मोर देन 50% होता है बेटा, मतलब ज़्यादा होता है, मेजर होता है। एक बात बतानी है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप का ऑर्डर याद करो अभी के लिए, NO2, CN और CHO। होता तो बहुत सारा है, लेकिन जो मैंने लगभग सवाल देखे हैं वो इन्हीं ऑर्डर्स पर आ जाते हैं। NO2 का सबसे ज़्यादा, then CN, then CHO। बात समझ में आई तुझे? चल अब बहुत ध्यान से देख, बहुत ध्यान से देख, सवाल आया हुआ JEE के अंदर ही, बच्चा हिल जाता है, सोचता क्या करूं। देखिए सवाल तो बहुत बेसिक था, सी डबल बॉन्ड ओ नजर आ रहा है तुझे, ग्रुप नजर आ गया, और एक्टिव मिथाइलिन भी नजर आ गया होगा।
एक्टिव मिथाइलिन के राइट में देखा NO2 active क्या है बेटा, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। लेफ्ट में देखा तो ये भी सी डबल बॉन्ड ओ क्या है, है तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप ही ना। सर कैसे पता लगता है कौन इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है? जिस ग्रुप के अंदर डबल और ट्रिपल बॉन्ड पाए जाते हैं वो ग्रुप हमेशा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होते हैं। इनमें एक एक्सेप्शन है, जब पढ़ाएँगे आईपीएसी तो गेम सिखाएँगे पूरा, C double bond O O C double bond O, ठीक है। उसके अंदर एक एक्सेप्शनल डेटा है रेजोनेंस की वजह से। कुल मिला के डाउट ये है कि डेट, डेटा ये है कि ये सी डबल बॉन्ड ओ है और ये सी एच ओ है। सर इस हाइड्रोजन को यहाँ से हटाकर यहाँ पर क्या लगा लेगा, नेगेटिव, और इस नेगेटिव की इच्छा है ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है। सुनो सुनो ट्रिक सुनो, नेगेटिव चार्ज को नेगेटिव ग्रुप स्टेबल करते हैं, पॉजिटिव चार्ज को पॉजिटिव ग्रुप स्टेबल करते हैं। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था इस नेगेटिव चार्ज की जितनी ज्यादा स्टेबिलिटी होगी उतना ही इनॉल स्टेबल होगा। याद है? याद है? थोड़ी देर पहले बातें चल रही थी कि नेगेटिव चार्ज जितना ज्यादा डीलोकलाइज करेगा, जितना ज्यादा लोकलाइज करेगा, जितना ज्यादा दूसरे पर मूव करेगा, डिस्पर्ज होगा, उतना ज्यादा ये नेगेटिव मतलब स्टेबल होगा। और नेगेटिव की स्टेबिलिटी डिपेंड करती है कोई इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, कोई खींचने वाला कुछ नेगेटिव ग्रुप इसके साथ जुड़ा हो। तो यहाँ पर NO2 minus I effect show करता है, इसीलिए, इसीलिए इस नेगेटिव के अंदर स्टेबिलिटी आ रही होगी। और अगर यहाँ पर स्टेबिलिटी आ रही है प्यारे बच्चों तो इसका मतलब ये हो गया कि इसके अंदर स्टेबिलिटी है। आज अब नीचे आओ सर, ये भी तो सर ऐसे ही ग्रुप है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, लेकिन इसकी विड्रॉइंग पावर NO2 से क्या है, कम है। तो इसका मतलब किसका इनॉल कंटेंट ज्यादा होगा, first has more than second. Basic सवाल, C H three C double bond O C H, और यहाँ भी सी एच थ्री से कुछ आ जाए, यहाँ भी कुछ आ जाए। क्या मेरी बात समझ में आ रही है, नहीं आ रही? इस तरह से कोई बेसिक सा डेटा बन के आ जाएगा। लेकिन अगर ऐसा कुछ आता है कि किसका इनॉल कंटेंट ज़्यादा स्टेबल है, तो आप देख लें अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा हुआ है और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लगा हुआ है, उसका इनॉल हमेशा ज़्यादा होगा, क्योंकि नेगेटिव को नेगेटिव चार्ज ही स्टेबल करता है। तो ये डेटा क्लास के सभी बच्चों को समझ में आ जाना चाहिए, यहाँ तक कोई दुख दर्द नहीं रहना चाहिए। एक और पॉइंट है जो कि बहुत ही सुंदर है, अल्टीमेट है, पढ़ते पढ़ाते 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 ऐसा लगता है कि दुनिया का हर कंपाउंड टोटोमर शो कर जाएगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। जैसे पहला मैंने बोला कार्बोक्सिलिक एसिड, ये टोटोमर शो नहीं करेगा। सर इसके बगल में तो देखना अल्फा हाइड्रोजन नहीं करेगा, रेजोनेंस करोगे अनस्टेबिलिटी आ जाएगी। यहां जाओ, ऐसे ही इस एसिड का डेरिवेटिव है एसाइल क्लोराइड COCl, ये भी नहीं करता। ऐसे ही यहां पर जो है ईस्टर एक ग्रुप यहां पर लाल रखा है मैंने, ये भी टोटोमर शो नहीं करता। नहीं ये बात समझ में, ये भी टोटोमेरिज्म शो नहीं करेगा, क्योंकि अगर ये यहां पर टोटोमर शो करता तो आपका दिमाग फिर यहां भी घूमना चाहिए था, सर इनमें भी करके दिखाओ। तुमने बस किया किसमें, कीटोन में, इसलिए इसको बोलते कीटो इनॉल फॉर्म। क्या मेरी बात समझ में आई या नहीं आई? तो ये बेसिक डेटा आप लोगों को क्लियर हो जाना चाहिए कि ये तीन ग्रुप ऐसे हैं जो टोटोमर शो नहीं करेंगे।
खत्म। चलो आज की क्लास के लिए इतना ही। हम लोग मिलते हैं अपनी अगली क्लास में और इसी के ऊपर कुछ और अच्छे अच्छे सवालों को कवर करने की कोशिश करते हैं। चलिए थैंक यू सो मच. इसको प्रॉपर तरीके से आप लोग नोट करें और इसकी शीट हम लोग प्रोवाइड करेंगे, उसको सॉल्व करें। Thank you so much.